देखिए, बीएसएससी का जो इंटर लेवल का फॉर्म फिल हो रहा है उसको लेकर जो है बिहार जो कर्मचारी चयन आयोग है एक नोटिस जारी किया हुआ है। अब इस नोटिस के माध्यम से जो है काफ़ी सारे जो अभ्यर्थी है जो कि फॉर्म को फिल कर रहे हैं या फिर फॉर्म को फिल करने वाले हैं जिनके पास कंप्यूटर की नॉलेज नहीं है, उनके लिए जो है एक बहुत ही बढ़िया गुड न्यूज़ है। तो प्लीज़ इस वीडियो को शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा, क्योंकि इसमें क्या कहा गया है इससे संबंधित जो है सभी जानकारी इस वीडियो में कवर करेंगे। और साथ ही साथ जो पद है ना, जैसे कि कौन से पद के लिए क्या क्वालिफिकेशन है, साथ ही साथ अगर आपके पास कंप्यूटर कोर्सेस नहीं है तो कौन से पद के लिए आप एलिजिबल हो पाएंगे, उसकी रिगार्डिंग भी हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, बीएसएससी के द्वारा जो नोटिस जारी किया गया है उसके बारे में हम अभी जानकारी आपको प्रोवाइड करेंगे, लेकिन उससे पहले जो बिहार कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा जो पहले नोटिफिकेशन जारी किए गए थे उसको समझना बेहद ज़रूरी है। आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे जो है 22 प्रकार के अलग अलग पदों पे जो है भर्ती निकाली गई है। मैंने आपको क्लियर करके बताया ही था कि इसमें जो है अलग अलग विभाग में अलग अलग जो है यहाँ पे देख सकते हैं कि लिपि का जो पद है उसको रखा गया है, ठीक है। और टोटल जो आपका भर्ती यहाँ पे देख सकते हैं कि साफ साफ बताया गया है कि ग्यारह हज़ार अंठानवे पदों पे जो है भर्ती यहाँ पे निकाली गई थी, ठीक है। अब क्या हुआ है कि इसके बाद जो है एक नया नोटिस आया हुआ है जिसमें पदों की संख्या बढ़ा दिया गया है और इसके साथ ही साथ यहाँ पे पोस्ट भी, जैसे कि 22 प्रकार के पद थे, इसमें और भी पद यहाँ पे ऐड किए गए हैं। तो उसको आप बड़ी आसानी से नोटिफिकेशन के माध्यम से चेकआउट कर सकते हैं, देख सकते हैं कि इसमें जो है कौन कौन से पद इंक्लूड हुए हैं, जिसके माध्यम से आपको ये भी पता लगेगा कि मान लीजिए अगर आप कंप्यूटर का ज्ञान नहीं रखे हुए हैं, केवल इंटरमीडिएट पास हैं, तो आप जो है कौन कौन से पोस्ट के लिए एलिजिबल हो पाएंगे। तो सबसे पहले करना क्या है, आपको जो है बीएसएससी का जो ऑफिशियल पोर्टल है जहाँ पे नोटिफिकेशन जारी किया जाता है, जैसे कि ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम उपलब्ध करवा दिए हैं, जहाँ से क्लिक करके आप आ सकते हैं। यहाँ पे आएंगे तो यहाँ से जो है इसका जो डिटेल्स नोटिफिकेशन है आप डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि अभी मैं आपको दिखा रहा था वाला नोटिफिकेशन, आप यहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। 27 तारीख को जो है एक नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी किया गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे सेकेंड इंटर लेवल को लेकर। तो इस पर आप क्लिक करेंगे। देखिए, वीडियो में तो हम आगे बढ़ेंगे और भी जानकारी आपको प्रोवाइड करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको समझना है कि बीएसएससी जो इंटर लेवल की भर्ती चल रही है उसमें जो है प्री और मेंस का जो है एग्ज़ाम होने वाला है। तो एग्ज़ाम का कहीं ना कहीं आपको तैयारी करना होगा और उसके लिए जो है आपके पास कहीं ना कहीं ढंग का बुक होना चाहिए जिसके माध्यम से जो है आप तैयारी कर पाएँ। सो आज की इस वीडियो में आपको हम जो है बेस्ट बुक के बारे में बताने जा रहे हैं, जो कि किरण पब्लिकेशन के द्वारा इसको प्रकाशित किया गया है। इसके बारे में मैंने जो है प्रीवियस वीडियो में आपको जानकारी दिया हुआ है अलग अलग बुक के बारे में। आप इसका जो सिलेबस है उसको उठा कर देखेंगे तो उसमें जो है मैथ से, सामान्य अध्ययन से रीडिंग सभी क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाएंगे। तो इन सभी सब्जेक्ट का जो है अलग अलग यहाँ पे बुक आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि आप मैथ का देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा बुक, जिससे में जो है ग्यारह हज़ार आठ सौ प्लस जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। सामान्य अध्ययन की बात करें तो चौदह हज़ार तीन सौ प्लस आपको देखने को मिलेगा और रीजनिंग की बात करें तो बारह हज़ार आठ सौ प्लस जो है आपको यहाँ पे ऑब्जेक्टिव टाइप जो क्वेश्चन है वो देखने को मिलेगा। इसको जो है घर बैठे आप बड़ी आसानी से अपने मोबाइल फ़ोन से ऑर्डर कर सकते हैं। लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जिसके माध्यम से आप इजीली इसको घर बैठे मंगा सकते हैं। आपको बता दें कि बीएसएससी ही नहीं बल्कि एसएससी की तैयारी या फिर किसी भी और तरह की जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम है जिसकी आप तैयारी करते हैं तो आसानी से इस बुक के माध्यम से कर सकते हैं। अब यहाँ पे वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं। तो आपके सामने जो है एक नोटिस डाउनलोड होगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब इस नोटिस में देखिए क्या कहा गया है कि साफ साफ आप देखेंगे कि पहले जो भर्ती निकाली गई थी बाईस पदों पे, जिसका कुल संख्या जो है ग्यारह हज़ार अंठानवे यहाँ पे पद शामिल थे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या किया गया है कि और भी विभाग के द्वारा देख सकते हैं कि यहाँ पे साफ साफ कहा गया है कि ग्यारह सौ एक पदों को जो है इसमें जोड़ा गया है, ठीक है। अब इसमें आप देख सकते हैं कि जो भी पद इसमें इंक्लूड हुआ है उस पद का जो है जानकारी यहाँ पे दी गई है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसमें जो है कनीय जो क्षेत्रीय अन्वेषक है उनका भी यहाँ पे भर्ती इसमें इंक्लूड कर दिया गया है। पाँच सौ चौंतीस पदों पे भर्ती होगी, जो कि प्रखंड में इनका भर्ती होगा, जैसे कि मैंने बहुत पहले भी आपको पेपर के माध्यम से इसका जानकारी दिया था। इसमें देखिए बोला गया है कि अगर आप केवल इंटरमीडिएट पास हैं गणित से या फिर अर्थशास्त्र से या फिर सांख्यिकी से, तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। इसमें कोई भी आपको जो है कंप्यूटर का नॉलेज नहीं मांगा गया है, तो ये भी आपका एक पोस्ट है जिसमें बिना कंप्यूटर का नॉलेज के आप एलिजिबल हो पाएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे निम्न वर्गीय जो लिपिक है, ठीक है, बाकी सब लिपिक का जो है पोस्ट है जिसमें ऑलमोस्ट में सभी में आप देखेंगे तो कंप्यूटर का जो ज्ञान है और टाइपिंग है यहाँ पे बोला गया है। तो आप नीचे भी आकर देख सकते हैं और भी इसमें पो, पोस्ट रखे गए हैं जिसमें सब में जो है कंप्यूटर का ज्ञान और टाइपिंग की जानकारी यहाँ पे बोली गई है, ठीक है। तो अब जो है टोटल यहाँ पे बारह हज़ार एक सौ निन्यानवे पदों पे यहाँ पे भर्ती होगी, यानी कि ग्यारह सौ एक पद जो है इसमें जोड़ दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे कौन से पदों के लिए कितनी भर्ती है इसकी भी जानकारी दी गई है, आप चाहें तो यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम क्लियर कर लेते हैं कि जैसे कि जो नया नोटिफिकेशन आया हुआ है उसमें आप देखें कि एक ही पोस्ट है जो कि इंटरमीडिएट पास जो छात्र छात्राएँ हैं वो आवेदन कर सकते हैं। अब जो पुराना नोटिफिकेशन है इसमें मैंने आपको क्लियर करके बताया था कि बाकी जितने भी पोस्ट हैं उन सभी के लिए जो है कंप्यूटर का टाइपिंग और ज्ञान यहाँ पे मांगा गया है। लेकिन इसमें कुछ पोस्ट है जैसे कि हम आपको बता देना चाहेंगे। देखिए, अगर यहाँ पे राजस्व कर्मचारी के पदों पे आप आवेदन करेंगे तो कोई भी कंप्यूटर की नॉलेज और टाइपिंग की ज़रूरत नहीं है, आप इंटरमीडिएट पास हैं तो आवेदन कर सकते हैं। तो ये जो है आपका दो पोस्ट हो गया। उसके बाद यहाँ पे जो फाइलेरिया यहाँ पे निरीक्षक हैं, फाइलेरिया जो इंस्पेक्टर हैं उनका जो है पदों पे भर्ती आप हो सकते हैं बिना कोई कंप्यूटर की नॉलेज के। आपके पास इंटरमीडिएट पास है, विज्ञान से आप पास हैं तो आप यहाँ पे आवेदन करेंगे, आपका जो है इसमें कोई भी कंप्यूटर नहीं मांगा जाएगा। तो अभी जो है मेरे हिसाब से तीन ही यहाँ पे पोस्ट देखने को मिल रहे हैं जिसमें बिना कंप्यूटर के आ, ज्ञान के ही आप इंटरमीडिएट पास पे जो है आवेदन कर पाएंगे, इसके लिए एलिजिबल हो पाएंगे, ठीक है। बाकी जितने भी पोस्ट है ऑलमोस्ट उसके लिए देख सकते हैं कि पंचायत सचिव के लिए भी यहाँ पे जानकारी बोला गया है कि कंप्यूटर पर टाइपिंग होना चाहिए और एमएस ऑफिस का ज्ञान भी होना चाहिए। तो इस तरह से जानकारी मैंने क्लियर करके बता दिया। अब इसके बाद जो हमारा वीडियो आ रहा है जिसमें हम आपको बताएंगे डॉक्यूमेंट के रिगार्डिंग बात करेंगे। काफ़ी सारे लोगों को जो है डॉक्यूमेंट्स में दिक्कत हो रहा है कि मेरा ये नहीं है, के वाई पी किए हैं, या फिर डॉक्यूमेंट्स का डिटेल्स जो है कैसे डालेंगे, कौन सा डॉक्यूमेंट्स किस तरह से बनवाना है, तो उसके रिगार्डिंग भी हम बहुत ही जल्द वीडियो लेकर आ रहे हैं जिसमें क्लियर करेंगे। तो जो नया नोटिफिकेशन आया हुआ है उसके बिहाफ पे आपको समझ में आ गया कि इसमें जो है ग्यारह सौ एक पदों को जोड़ा गया है। अब जो है बारह हज़ार एक सौ निन्यानवे पदों पर भर्ती होगी। और इसमें जो है आप देख सकते हैं कुछ यहाँ पे पद जोड़े गए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सात प्रकार के अलग अलग विभाग में जो है पदों को इसमें जोड़ा गया है। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है ऑलमोस्ट आपको सारा जानकारी प्रोवाइड करवा दिया कि किस तरह से जो है नोटिफिकेशन जारी किया गया है। दोबारा जो है कुछ पदों को इसमें ऐड किया गया है। पहले जो है ग्यारह हज़ार अंठानवे पदों पर ही भर्ती थी, लेकिन अभी जो है बारह हज़ार एक सौ निन्यानवे पदों पर यहाँ पे भर्ती कर दी गई है, जिसमें एक और जो पोस्ट जुड़ा हुआ है जिसमें कोई भी आपको कंप्यूटर की जानकारी नहीं देनी है और आपको जो है प्रखंड स्तर पर जो अन्वेषक है उसके पदों पे काम करना होगा। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।